1859 में दुनिया का पहला ऑयल वेल स्टार्ट हुआ था और उसके छह या सात साल बाद की एक घटना है ये असम की, जहाँ पर मैं इस समय बैठा हूँ। तो उसकी एक छोटी सी घटना तुम्हें बता रहा हूँ। 1859 में पहला ऑयल वेल बना दुनिया का, पेंसिल्वेनिया यूएसए में, राइट। और 1867 की एक घटना है कि असम रेलवेज एक ट्रेन की पटरी बना रहे थे तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में। तिनसुकिया असम का एक डिस्ट्रिक्ट है, ये समझ लो अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर पर, राइट। तो यहाँ तिनसुकिया में ये रेलवे लाइन पर काम चल रहा था। जंगल था, जंगल में पेड़ काट काट के ट्रैक्स बनाई जा रही थी और हाथी थे, जो हाथी जो थे वो अपने ट्रंक में, अपनी सूंड में लकड़ी के लॉग्स ले लेकर के जंगल से आ रहे थे। कुछ इटालियन इंजीनियर्स थे जिन्होंने नोटिस किया कि उनके पैरों में कुछ काला काला कीचड़ जैसा, मड जैसा लगा हुआ है। उसको जब गौर से देखा गया, थोड़ा इन्वेस्टिगेट किया गया, तो पता चला वो क्रूड ऑयल है, राइट। ये एक बड़ी डिस्कवरी उस समय साबित हुई, राइट। और इसके बाद यहाँ पर डिगिंग शुरू हुई। तो जो यहाँ के इंजीनियर्स थे, you know, विदेशी इंजीनियर्स थे, वो लोकल्स को ऐसे बोलते थे कि dig boy dig, dig boy dig. So the name of that place came to be known as Digboi, right. और ये अभी भी one of the oldest plants, refineries जो अभी भी प्रोडक्शन लेवल पर चल रही है, ये दुनिया की बताई जा रही है, असम की Digboi, राइट। See you.